दोस्तों, एक बहुत बड़ी लोगों के साथ समस्या हो रही है जिन लोगों के पास नए मोबाइल हैं, जिन लोगों के पास नए स्मार्टफोन ब्रांड है, कोई भी कंपनी का हो, चाहे वो इन्फिनिक्स का हो, रेडमी का हो या अन्य किसी भी ब्रांड का हो, उसमें क्या होता है कि जब भी कोई व्यक्ति कॉल रिकॉर्डिंग करता है तो सामने वाले को उसका सूचना चला जाता है, यानी कि उसको नोटिफिकेशन चला जाता है कि आपकी कॉल जो है वो रिकॉर्ड हो रही है। तो उसी समस्या को लेकर ये वीडियो मैं आज बना रहा हूं। तो दोस्तों, यदि आपके फ़ोन में भी ऐसी समस्या है, जब भी आप कॉल करते हैं और रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हैं तो आप सामने वाले को पता चल जाता है कि आप उसके कॉल को रिकॉर्ड कर रहे हैं, जो कि आप नहीं चाहते हैं कि आप उसको पता चले। तो ये वीडियो आप ध्यान से देखिएगा। फ्रेंड्स, आपसे गुजारिश है हमेशा की तरह कि आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और उस वीडियो को सबसे पहले और सबसे सटीक देख सकें। दोस्तों, अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप जो रिकॉर्ड करेंगे उसको ढूंढेंगे कैसे कि आपका रिकॉर्डिंग गया कहाँ, किस फाइल में वो सेव हुआ है। तो आप इसलिए इस तरह के वीडियो और देखना चाहते हैं तो हमें सब्सक्राइब जरूर करके रखें ताकि हम इस तरह के वीडियो अपलोड करें तो बिना खोजे बिना आपको ढूंढे इस तरह के वीडियो मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। यदि लाइक कर दिए हैं तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों, हम आपको दिखाते हैं डायल करके नंबर और रिकॉर्ड करेंगे तो देखिए क्या बोल रहा है। ये आपके साथ भी घटना घटित होगी क्योंकि आपके मोबाइल में जितने भी मोबाइल आ रहे हैं सभी में Google dialler आ रहा है। और यहाँ पर आप मैं दिखा रहा हूँ, देखिए यहाँ पर मैं क्लिक किया और एक नंबर सिंपल से हम डायल कर देते हैं one nine eight. One nine eight dial करने के बाद यहाँ पर हम डायल कर देते हैं। ये हमने डायल कर दिया है दोस्तों। इसका हम दो स्पीकर है ऑन कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ हम रिकॉर्ड करने के
बैलेंस और डिडक्शंस यानी बकाया और कटौतियों के लिए एक दबाएं।
This call is now being recorded.
आपके वर्तमान टैरिफ और खास आरती के लिए बने बेहतरीन।
Call recording has now ended. This call is now being recorded.
आपने देखा कि ये सामने वाले को ये सूचित कर रहा है कि आपका कॉल रिकॉर्ड हो रहा है। तो इससे बचने के लिए कई बार हमें ज़रूरत होती है कि सामने वाले को ये पता ना चले कि आपका जो कॉल है वो रिकॉर्ड हो रहा है। तो उससे बचने के लिए मात्र एक ही उपाय है और उपाय आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। यदि आप इससे परेशान हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए और लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दीजिएगा थोड़ा सा भी यदि वीडियो पसंद आए तो। तो दोस्तों, इस समस्या से निजात पाने के लिए बस एक ही उपाय है और मैं आपको इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर आपको प्ले स्टोर में जाना है। जाने के बाद यहाँ पर टाइप करना है A C R phone. A C R phone type कीजिएगा तो एक एप्लीकेशन आपके सामने आएगा, इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपका जो समस्या है निजात मिल जाएगा उससे। और क्या-क्या सेटिंग करना है ये आप पूरा देख लीजिएगा, नहीं तो फिर आपको गड़बड़ हो जाएगा, आप ये चीज़ें नहीं कर पाइएगा। और इसमें आपका दोनों तरफ का कॉल रिकॉर्डिंग होगा और ना तो बस रिकॉर्ड करने वाले को पता होगा कि ये रिकॉर्ड हो रहा है, बाकी जो सामने वाले के पास आप जिसके पास कॉल कर रहे हैं उनको पता बिल्कुल नहीं चलेगा कि आपकी कॉल रिकॉर्डिंग हो रही है। यहाँ पर इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। एक्सेप्ट करने के बाद set as phone app click करते हैं। यहाँ पर आपका करंट जो डायलर है वो दिखाएगा, तो यहाँ पर ए सी आर फोन दिखाएगा, उस पर आपको टिक मार्क कर देना है, सेट एज डिफ़ॉल्ट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद सेट एज कॉल ब्लॉकर यदि चाहे तो आप कर सकते हैं, यदि नहीं तो यहाँ पर स्किप फॉर नाउ कर देना है। यहाँ पर स्किप फॉर नाउ करने के बाद यहाँ पर डायलर का ऑप्शन आएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चलिए यहाँ पर रिकॉर्ड का ऑप्शन आ रहा है, तो हम रिकॉर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर इनेबल करना है आपको। इनेबल करने के बाद यहाँ पर टिक मार्क कर देना है। यहाँ पर इनेबल का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ए सी आर फोन का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर यूज ए सी आर फोन, यहाँ पर टिक मार्क कर देना है, अलाउ कर देना है, ठीक है। यदि चाहे तो इसे शॉर्टकट के रूप में भी इनेबल करना चाहे तो यहाँ पर भी ऑन कर दीजिएगा। तो यहाँ पर हम इसे ऑन कर लेते हैं। चलिए ये ऑन हो गया यूज ए सी आर फोन, ठीक है। अब हम चलिए कॉल करके आपके सामने देखते हैं। तो दोस्तों इतना करने के बाद सब कुछ सेटिंग जब हो जाएगा तो आपको ए सी आर को ही ढूंढना है, ये वाला नहीं, ये वाला ए सी आर जब ढूंढिएगा यहाँ पर आप फिर से देखिए नंबर मैं डायल करता हूँ। चलिए वन नाइन एट यहाँ पर डायल कर देता हूँ, कॉल करता हूँ।
नमस्कार वी में आपका स्वागत है।
ये आपका देखिए डायल हो गया। अब यहाँ पर देखिए रिकॉर्ड का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर हम रिकॉर्ड को टाइप कर देते हैं।
एक दबाएं। आपके वर्तमान टैरिफ और खास आपही के लिए बने बेहतरीन ऑफर्स के बारे में जानने के लिए
ये दोस्तों आपने देखा कि आपका जो
डीएनडी और अन्य वैल्यू एडेड सेवाओं के लिए तीन दबाएं।
रिकॉर्ड हो रहा है, लेकिन कोई भी सूचना किसी को नहीं बता रहा है, नहीं आपको बता, बता रहा है कि आप कॉल रिकॉर्डिंग हो रही है और नहीं सामने वाले को बताएगा। अब इसे हम ऑफ कर देते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से पूरा सेटिंग आपका कंप्लीट हो गया और आप किसी भी कॉल को बिना किसी सूचना के रिकॉर्ड कर सकते हैं और किसी को भी पता नहीं चलेगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहे हमारे चैनल को। इसी तरह के वीडियो आप तक हम पहुंचाते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।